Google Search Console के अंदर security actions and manual issues क्या होते हैं, आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग इसी चीज को डिटेल में समझने वाले हैं। तो गाइस हम लोग बात करेंगे कि ये जो हमें यहाँ पर सिक्योरिटी एंड मैनुअल एक्शन का ऑप्शन दिख रहा है, इसके अंदर जो हमें मैनुअल एक्शंस दिख रहे हैं, यहाँ पर तो जैसे आप देख सकते हो कि अभी इस पर्टिकुलर Website के ऊपर कोई भी मैनुअल एक्शन नहीं है या मैनुअल एक्शन से रिलेटेड कोई भी इशू जो है वो डिटेक्ट नहीं हुआ है। बट हम लोग यहाँ पर जो समझने वाले हैं वो ये समझने वाले हैं कि मैनुअल एक्शंस क्या होते हैं, क्यों गूगल मैनुअल एक्शंस हमारी Website के ऊपर लेता है, हम क्या कर सकते हैं मैनुअल एक्शंस ना हो हमारी Website के ऊपर या मैनुअल एक्शन इश्यूज से हम बच सकें, उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, और अगर गूगल हमारी Website के ऊपर मैनुअल एक्शंस लेता है उस पर्टिकुलर केस में हमें क्या नुकसान होने वाला है। इन सभी चीज़ों को हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में बहुत ही डिटेल में समझने वाले हैं, चाहे वो मैनुअल एक्शन के रिस्पेक्ट में हो, चाहे वो सिक्योरिटी इश्यूज के रिस्पेक्ट में हो। अब सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि मैनुअल एक्शंस का मतलब क्या होता है, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि अभी इस पर्टिकुलर Website के ऊपर कोई भी मैनुअल एक्शन जो है वो डिटेक्ट नहीं हुआ है। बट मैनुअल एक्शन का क्या मतलब होता है, इसको सबसे पहले हम लोग समझते हैं। देखो, हमारी Website के ऊपर गूगल दो तरीके से जो पेनल्टी है वो लगा सकता है। एक तो ये कि जो गूगल के बॉट्स हैं वो क्रॉल करते रहते हैं और अगर उन्हें कुछ भी सस्पिशियस लगता है, कोई ऐसी एक्टिविटी उनको देखने को मिलती है जो गूगल की पॉलिसीज़ के अगेंस्ट है, तो वहाँ पर हमारी Website की जो रैंकिंग है या हमारे जो Website का SEO है वो इफेक्ट में आ सकता है, क्योंकि गूगल को या गूगल के बॉट को वो गूगल की जो गाइडलाइंस है, वेबमास्टर गाइडलाइंस है, उनके वो अगेंस्ट लगता है। एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि गूगल के बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉयज़ हैं और ऐसे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं जो मैनुअली आपकी Website को चेक करते हैं। अगर उन्हें आपकी Website में कोई प्रॉब्लम लग गई, अब इसकी बात हम लोग अलग करेंगे कि वो प्रॉब्लम क्या है, वो क्या रीजंस है जिनकी वजह से मैनुअल एक्शंस होते हैं। बट मैनुअल एक्शन जैसे नाम से ही पता चल रहा है, ये वो एक्शंस हैं जो गूगल के रिप्रेजेंटेटिव्स, रियल रिप्रेजेंटेटिव्स या ह्यूमंस आप उनको बोल लो, ह्यूमंस जो है वो आपकी Website के ऊपर लेते हैं। ऐसे एक्शंस ज़्यादा खतरनाक होते हैं क्योंकि इनको रिमूव कर पाना उतना ईजी नहीं होता है। बट हाँ, मैनुअल एक्शंस भी रिमूव किए जा सकते हैं। तो अगर आपकी Website के ऊपर कोई मैनुअल एक्शंस होंगे तो वो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे कि आपकी Website के ऊपर ये मैनुअल एक्शन लिया गया और उसके पूरे आपको ड्रॉप डाउन यहाँ पर मिल जाएंगे कि इतने मैनुअल एक्शंस आपकी Website के ऊपर लिए गए और इस पर्टिकुलर एक्शन की वजह से जो प्रॉब्लम हुई है उसको रिजॉल्व करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स भी बताए जाएंगे कि आप अगर ये स्टेप्स करते हो तो आपकी ये प्रॉब्लम जो है वो रिजॉल्व हो जाएगी। तो ये तो बात हो गई मैनुअल एक्शंस की कि मैनुअल एक्शंस होते क्या हैं। अब जो दूसरी बात है समझने वाली वो ये है कि भाई मैनुअल एक्शंस अगर हमारी Website के ऊपर हुए तो हमें नुकसान क्या होगा। देखो, अगर आपकी Website के ऊपर मैनुअल एक्शंस होते हैं तो सबसे पहली चीज तो ये कि आपकी Website के कुछ यूआरएल्स या कुछ पेजेस आप उसको कह लो वो सर्च से गायब हो सकते हैं, मतलब वो सर्च में दिखाई नहीं देंगे। This is actually the penalty कि आपकी Website के ऊपर एक पेनल्टी आई हुई है कि अब आपकी Website के कुछ जो यूआरएल्स है, पेजेस जो है वो सर्च इंजन में नहीं दिखाई देंगे या सर्च में नहीं शो करेंगे, मतलब उनकी रैंकिंग जो है वो अब कभी नहीं होगी।
ये कुछ यूआरएल्स के साथ भी हो सकता है और कभी-कभी जैसे मैंने आपको बताया कि मैनुअल एक्शंस काफ़ी स्ट्रिक्ट होते हैं, तो कभी-कभी ये पूरी की पूरी Website के लिए भी हो सकता है कि आपकी Website जो है वो पेनलाइज हो जाए और फिर कभी गूगल के सर्च में वो अपीयर ना हो पाए। तो आपको इन मैनुअल एक्शन से बच के रहना है। अब क्या हम लोगों को तरीके अपनाने चाहिए या क्या गाइडलाइंस है मैनुअल एक्शंस के लिए, तो इसके लिए अगर हम लोग यहाँ पर जो मैनुअल एक्शन रिपोर्ट का ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है गूगल कंसोल का, उसके ऊपर हम लोग आ जाते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो व्हाट इज मैनुअल एक्शन की एक बेसिक से डेफिनेशन भी लिखी हुई है। Google issues a manual action against a site when a human reviewer at Google has determined that pages on the site are not compliant with Google's webmaster guidelines. Fine. तो अगर हम लोग नीचे आए तो आप यहाँ पर देख सकते हो जो लिस्ट ऑफ मैनुअल एक्शंस है, किस किस टाइप से जो मैनुअल एक्शंस है वो आपकी Website के ऊपर हो सकते हैं। जैसे site abused with third party spam, user generated अगर स्पैम आपकी Website के ऊपर है, ठीक है, बहुत सारे कमेंट स्पैम्स वगैरह आ रहे हैं, in that, in that particular case भी आपकी जो Website है मैनुअल एक्शंस के अंडर पेनलाइज हो सकती है। स्पैमी फ्री होस्ट होना चाहिए, स्ट्रक्चर डेटा में कोई इशू नहीं होना चाहिए, अननेचुरल लिंक्स आपकी Website को नहीं पॉइंट करना चाहिए, अननेचुरल लिंक्स आप अपनी Website से दूसरी Website को ना दें। तो ये सारे वो कॉजेज हैं, ये सारे वो रीजंस हैं जो आपकी Website के ऊपर मैनुअल एक्शंस को ट्रिगर कर सकते हैं। फाइन, बहुत सारे हैं यहाँ पर आप देख सकते हो, ये सारी लिस्ट है। आप एक बार इस चीज़ को फॉलो कर लेंगे, ठीक तरीके से समझ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। बेसिकली आपको जो गूगल की वेबमास्टर पॉलिसीज़ हैं उन्हीं का ध्यान रखना है, जो मैं फेयर चीज़ें आपको हमेशा बताता रहता हूँ कि स्पैमिंग नहीं करनी, क्लॉकिंग नहीं करनी, आपको क्रॉलर को डिसीव करने की कोशिश नहीं करनी, आपको यूज़र को ध्यान में रख के आपको कॉन्टेंट लिखना है, आपको स्पैमी कॉन्टेंट नहीं लिखना है, आपको ये सारी जो चीज़ें हैं जो मैं आपको बताता रहता हूँ, बस वही सारी चीज़ें यहाँ पर भी लिखी हुई है। बट आप इस लिस्ट को एक बार मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा गो थ्रू कर लीजिएगा, थोड़ी सी और आपको क्लैरिटी हो जाएगी। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं यहां पर सिक्योरिटी इश्यूज की, अब सिक्योरिटी इश्यूज का क्या मतलब है, अगर मैं यहां पर क्लिक करता हूं तो सिक्योरिटी इश्यूज में भी अगर आप देखो तो अभी आपको यहां पर कोई भी इश्यूज नहीं दिखाई दे रहे हैं। बट सिक्योरिटी इशू का मतलब ये होता है कि जैसे आपकी Website के ऊपर कोई विजिटर आता है और गूगल को लगता है कि अगर कोई विजिटर आपकी Website के ऊपर आ रहा है और उसकी सिक्योरिटी हैम्पर हो रही है तो आपकी Website के ऊपर सिक्योरिटी इशू लग सकता है। मतलब अगर यूजर आपकी Website के ऊपर क्रेडिट कार्ड वगैरह की इंफॉर्मेशन डाल रहा है और गूगल को लग रहा है कि यार ये Website ना कुछ मैलिशियस टाइप की है, ये Website इसकी कार्ड की डिटेल्स को कुछ चुराने की कोशिश कर रही है या कुछ भी उसको मैलिशियस एक्टिविटी लगती है, या ऐसा लगता है कि आपकी Website ऑलरेडी हैक्ड है, आपकी Website के ऊपर कुछ हैक्ड कंटेंट है, आपकी Website के ऊपर कुछ हैक्ड स्क्रिप्ट है, ठीक है, तो जहां पर किसी भी Website के अंदर सिक्योरिटी से रिलेटेड लूप होल्स होंगे वहां पर वो Website सिक्योरिटीज इश्यूज को सफर करेगी। अब जो सिक्योरिटी इश्यूज हैं ये क्या होते हैं, किन चीजों का हमें ध्यान रखना है, वो आप यहां पर देख सकते हो। जैसे सिक्योरिटी इश्यूज रिपोर्ट में अगर हम लोग आए और यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे पेजेस और sites affected by a security issue can appear with a warning label in search results और an Interstitial warning page in the browser when a user tries to visit them. तो आप कभी-कभी देखते होंगे कि आप कुछ वेबसाइट्स के ऊपर विजिट करने की कोशिश करते हो, जब आप उन वेबसाइट्स के ऊपर विजिट करते हैं तो देखते हैं ब्राउजर आपको कुछ नोटिफिकेशन प्रॉम्प्ट करता है, कुछ सिक्योरिटी नोटिफिकेशन प्रॉम्प्ट करता है कि भाई ये वेबसाइट ठीक नहीं है, इस वेबसाइट के ऊपर मत जाओ, यहाँ पर सिक्योरिटी को लेकर इश्यूज हैं, तो ऐसा कुछ प्रॉम्प्ट करता है। तो जिन भी वेबसाइट के ऊपर सिक्योरिटी इश्यूज होते हैं वो इस टाइप की जो वार्निंग्स हैं वो फेस करते हैं ब्राउजर वगैरह के अंदर। फाइन। तो अगर आप सिक्योरिटी इश्यूज की बात करें, क्या रीजंस हैं जिनकी वजह से सिक्योरिटी इश्यूज होते हैं, तो वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। मालवेयर कंटेंट अगर आपकी वेबसाइट के अंदर मिलता है, मतलब हैक्ड मालवेयर कंटेंट, कोई कोड स्क्रिप्ट इंजेक्टेड मिलती है, कोई कंटेंट इंजेक्शन होता है, कोई यूआरएल इंजेक्शन होता है, डिसेप्टिव पेजेस हैं, ठीक है। उसके बाद डिसेप्टिव पेजेस का सीधा सा मतलब ये होता है कि आप ऐसे पेजेस, ऐसी वेबसाइट बना रहे हो जो किसी दूसरे ट्रस्टेड वेबसाइट की रेप्लिका होती, जो देखने में तो बिल्कुल ट्रस्टेड वेबसाइट्स की तरीके से लगती हैं, बट वो ट्रस्टेड वेबसाइट्स होती नहीं है या, या ट्रस्टेड पेजेस होते नहीं है। That is actually deceptive pages. Deceptive embedded resources, ठीक है, मिसगाइड करने वाली कोई रिसोर्सेज आपने अपनी वेबसाइट के ऊपर एम्बेड कर रखा है। अगर आप इसको ओपन करोगे तो और भी बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी जो इस पर्टिकुलर रीजन से रिलेटेड है। फाइन। जैसे कुछ आप डाउनलोड करने के लिए लोगों को इनकरेज कर रहे हैं, कुछ अनवांटेड सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए लोगों को इनकरेज कर रहे हैं, अनवांटेड एक्सटेंशंस लोगों को डाउनलोड करने के लिए इनकरेज कर रहे हैं, ठीक है। तो इस टाइप की चीज़ें अगर आप करते हैं तो वो सारी चीज़ें किस में आएंगी, सिक्योरिटी इश्यूज में आएंगी, क्योंकि ये सारी चीज़ें एक तरीके से सिक्योरिटी का इशू क्रिएट कर रही हैं उस विजिटर के लिए, और उसके लिए भी आपको पेनलाइज किया जा सकता है। तो आप ज़्यादातर केसेस में देखेंगे कि अगर आप कुछ गड़बड़ी नहीं कर रहे हैं, कुछ डिसीव करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, या कुछ स्पैमिंग करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, या क्रॉलर को आप डिसीव करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे केस में आपको यहाँ पर कोई इश्यूज जनरली दिखाई नहीं देंगे। आपको ज़्यादातर वेबसाइट्स आपको यहाँ पर क्लीन दिखाई देंगे, बट हमें पता होना चाहिए कि Google Search Console के अंदर इस वाले ऑप्शन का क्या मतलब है। फिर से आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग प्लीज़ जो है ना ये वाले जो दोनों डॉक्यूमेंटेशन है इनको ज़रूर आप पढ़ लीजिएगा। कोशिश करूंगा इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.